Hey hello what's up guys, welcome to wizard ninety nine and welcome to another video. एक और न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, आगे भी जो है बढ़िया रहना। सो, भाई लोग, आप सभी ने काफी ज्यादा रिक्वेस्ट किया था कि विजार्ड भाई Zoro फ्री फायर का एडिटिंग सीक्रेट रिवील करो। तो भाई लोग फाइनली आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को Zoro फ्री फायर जैसा शॉर्ट वीडियो का कैसे आपको क्वालिटी रखना है वो मैं सिखाने वाला हूँ। सो, भाई लोग ये वाला वीडियो बहुत ही ज्यादा ओपी होने वाला है एंड कोई भी कर सकता है, बहुत ही ज्यादा इजी भी होने वाला है। जस्ट यूजिंग कैपकट कोई भी कर सकता है। तो भाई लोग वीडियो को एंड तक केयरफुली अच्छे से वॉच करना। एंड गाइस कोई भी चैनल पर न्यू आ रहे हो, पहली बार के लिए आ रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू में जो बेल आइकॉन है उस कॉल पर प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि हम लोग ऐसे ही क्वालिटी कंटेंट अपलोड करते रहते हैं आप सभी का हेल्प करने के लिए। तो सब्सक्राइब करके हमारा भी हेल्प कर देना, वीडियो को एक लाइक करना, कमेंट में बताना कैसा लगा आपको आज का वीडियो। तो चलिए भाई लोग आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो, भाई लोग आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको कैपकट को ओपन कर लेना है। एंड गाइस कैपकट के अंदर आपको आपका जो गेम प्ले है वो गेम प्ले आपको ऐड कर लेना है, ठीक है। जो भी आपने वीडियो एडिट किया है उसका क्वालिटी आप Zoro ff जैसा करना चाहते हो उस क्लिप को आपको ऐड कर लेना है। एंड उसके बाद गाइस आपको वीडियो इफेक्ट्स में जाना है, ठीक है। वीडियो इफेक्ट्स के अंदर आपको सर्च कर देना है गाइस, जो मैं सर्च कर रहा हूँ अभी, ठीक है। आपको सर्च कर देना है शार्पन एजेस करके, ठीक है गाइस। तो आपको सर्च कर देना है। एंड एक चीज़ मैं बताना भूल गया था गाइस, आपको जो है गाइस लेटेस्ट वर्जन का कैपकट का डाउनलोड का लिंक जो है पिन कमेंट में मिल जाएगा। जिसके पास लेटेस्ट वर्जन नहीं है उसके पास ये इफेक्ट नहीं दिखाएगा, तो जाकर ज़रूर डाउनलोड कर लेना लेटेस्ट वर्जन का कैपकट, ठीक है। लेटेस्ट वर्जन का कैपकट डाउनलोड करके आपको ये इफेक्ट में सर्च कर देना है, ठीक है, शार्पन एजेस, ओके। एंड इस वीडियो इफेक्ट को अभी हमें जो है एंड तक ड्रैग कर देना है। सो भाई लोग देख सकते हो इसको एकदम वीडियो के एंड तक हमें ड्रैग कर देना है। तो भाई लोग अभी इतना काम करने के बाद अभी आपको क्या करना है ध्यान से देखो। अभी आपको जो इसका एडजस्टमेंट ओपन कर लेना है। एंड एडजस्टमेंट को ओपन करके गाइस मैं यहाँ पर जो जो छेड़खानी करूंगा आपको भी सेम टू सेम छेड़खानी करना है। सबसे पहले तो शार्पन को आपको कर देना है फिफ्टी फाइव, ओके। एंड उसके बाद गाइस साइज को हमें कर देना है एट, ओके। एंड इतना काम कर देने के बाद भाई लोग आपको कौन सा छेड़खानी करना है, एक मिनट रुकिए, यहाँ पे हाँ रेंज को, तो आपको रेंज को यहाँ पर थोड़ा सा छेड़खानी करके देखना है। तो मेरा यहाँ पर हंड्रेड ही सही था तो मैंने कर दिया। एंड फिल्टर को आपको अपने हिसाब से रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने फिल्टर रखा है पूरा, फिल्टर जीरो नहीं किया मैंने, फिफ्टी फाइव फिल्टर रखा है। एंड शार्पन को मैं फिर से एडजस्ट कर रहा हूँ अकॉर्डिंग टू फिल्टर, ठीक है। तो मैं इसको थोड़ा सा इंक्रीज कर दूंगा सेवेंटी फाइव तक। एंड अभी गाइस इतना काम करने के बाद भाई लोग यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस टाइप से लग रहा है हमारा मॉन्टेज, पर अभी भी हमारा एडजस्टमेंट वगैरह खत्म नहीं हुआ है, ठीक है।
अभी तो जस्ट शुरू हुआ है, जल्दी ख़त्म भी हो जाएगा। अभी क्या करना है आपको ध्यान से देखो, अभी एडजस्टमेंट में जाना है, ज़्यादा कुछ आपको करना नहीं है। आपको ब्राइटनेस के ऊपर क्लिक कर देना है, हल्का सा इसको इंक्रीज़ करना है, कॉन्ट्रास्ट को भी हल्का सा इंक्रीज, सैचुरेशन को आप लोग अपने हिसाब से रखना, मैंने यहाँ पे ट्वेंटी रखा है। एंड इतना काम करने के बाद शार्पन को आपको फुल नहीं करना, आपको यहाँ पे शार्पन को करना है फिफ्टी। ओके गाइस, फिफ्टी कर देना शार्पन को। एंड इतना काम करने के बाद आपको हाईलाइट्स को थोड़ा सा इंक्रीज एंड शैडो को थोड़ा सा डिक्रीज कर देना है, ठीक है भाई लोग। बहुत ही एकदम स्लाइटली आपको इंक्रीज डिक्रीज करना है, हाईलाइट शैडोज को ज्यादा नहीं छेड़ना। सो भाई लोग अभी इतना काम करने के बाद गाइस आपको ग्रेन को गाइस मेन काम करना है यहाँ पे, ठीक है। तो ग्रेन को आपको कर देना है, मैं यहाँ पर कर रहा हूँ छियासी। ओके, तो आप लोग अपने हिसाब से करना, ठीक है भाई लोग। सो यहाँ पर देख सकते हो हमारा अभी गाइस ग्रेन को ना थोड़ा सा कम कर दूंगा, लेकिन उससे पहले गाइस आपको एच एस एल में आना है, आपको फिर से एडजस्टमेंट ओपन करके एच एस एल में आना है एंड आपको ब्लू कलर को इस टाइप से चेंज करना है, इसका ह्यू सैचुरेशन एंड लुमिनेंस को चेंज कर देना है, ठीक है। एंड इतना काम करने के बाद आप बाकी कलर्स को भी अपने हिसाब से थोड़ा बहुत इधर उधर कर सकते हो भाई लोग, ठीक है। आप लोग अपने मॉन्टेज के अकॉर्डिंग या फिर आपका जो भी क्लिप होगा उसके अकॉर्डिंग एच एस एल को जो है छेड़खानी करना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ग्रीन कलर को और ये सब ब्लू कलर को, रेड कलर को थोड़ा बहुत छेड़खानी कर दिया है मैंने। एंड यहाँ पर गाइस आपको क्या करना है गाइस, मैंने ना ग्रीन को थोड़ा ज़्यादा ही कर दिया है, तो ग्रीन को मैं यहाँ पे थोड़ा सा चेंज करना चाहता हूँ भाई लोग। सो ग्रीन को ओपन करके मैं फिर से थोड़ा बहुत चेंज कर दूंगा। तो यहाँ पे मैं ग्रेन रख रहा हूँ गाइस डिक्रीज करके, ओके सिक्सटी फाइव, ठीक है। तो भाई लोग यहाँ पर मेरा काम तो कंप्लीट हो चुका है अभी। सो भाई लोग अभी मैं इस क्लिप को एक्सपोर्ट करूंगा एंड अभी आपको मैं दिखाता हूँ कि इस मोन्टाज का क्वालिटी पहले कैसा था और अब कैसा लग रहा है, ये इसका क्वालिटी कितना इंक्रीज हुआ है और ये Zoro ff जैसा हुआ है कि नहीं, ठीक है।